माला जपते समय का मंत्र। आप जब भी माला जपते हैं उससे आपको सिद्धियाँ मिलती है। जैसे आप माँ काली की माला जाप करें या शिव जी की माला जाप करें या हनुमान जी की माला माला जाप करें, उससे आपको सिद्धियाँ मिलती है। लेकिन माला अगर जागृत ना हो तो आप कितना भी जप करें आपको उससे कोई लाभ नहीं मिलेगा। तो किसी भी जप के पहले माला का पूजन या माला की पूजन आवश्यक है। इससे माला जागृत हो उठती है और वो आपकी साधनाओं में या आपके मंत्र जप में सहायता करती है। तो माला जागृत करने के लिए या माला से सिद्धियाँ प्राप्त करने के लिए माला का मंत्र है, अनिध्यम कुरु माले त्वं गृह्णामि दक्षिणे करे, जाप काले च सिद्ध्यर्थे प्रसीद मम सिद्धये। जब भी आप कोई नई माला लाए, मार्केट से लाए, कहीं से भी खरीद के लाए, तो पूर्णतः विधि द्वारा उसकी पूजन करें और केवल पूजन ही ना करें, उसकी कम से कम दस माला जप करें। उसको धूप, अगरबत्ती वगैरह, टीका वगैरह लगा करके कम से कम दस माला जप अवश्य करें। इससे माला जागृत होती है। इसके पश्चात आप जब भी किसी माला, उसी माला का प्रयोग करते हैं, जैसे आपने रुद्राक्ष की माला लाई, उसकी दस माला जप कर ली प्रथम दिन, गंगा जल वगैरह छिड़क करके उसमें उसको शुद्ध किया। इसके पश्चात आप आपने उसके अगले दिन या कुछ दिन बाद कोई साधना आरंभ की, जैसे ओम श्री हनुमते नमः की साधना की, तो आप उसके पहले इस मंत्र से कम से कम ग्यारह बार उसको जागृत अवस्था में लाए कि माला जागृत हो, माला शक्तिशाली हो और आपके मंत्र जप में सहायता करे। उसके पश्चात आप माला को उठा करके मंत्र जप करें, इससे विशेष सफलता मिलती है। यही नहीं, अगर आप कोई बड़ा अनुष्ठान करने जा रहे हैं, जैसे सवा लाख इक्यावन हज़ार, तब ये बेहतर होता है कि आप इस मंत्र का एक माला जप आरंभ में करके माला को पूरी तरह से जागृत अवस्था में ले आए, माला से प्रार्थना करें कि आपको आपकी अनुष्ठान या साधना में सफलता मिले। इसके पश्चात अगर आप जप करते हैं तो आपको तुरंत लाभ मिलता है। तो माला जपते समय इस मंत्र का प्रयोग अवश्य करें। जय माता दी।